चलिए तो इस्टार्ट करते हैं यहाँ पर जो आपका इस्टार्टिक जी के को कोश्चन है कि जूलती मिनारों वाली एक मस्जिद भारत के किस सहर में इस्थित है चलिए जवाब दीजिएगा 73 को आप्शन सही क्या हो जाएगा तो यहाँ पर जवाब आ रहा है ओप्शन यहाँ पर आपका B-Number अहम्दाबाद तो बिलकूल जवाब सही है आपके अहम्दाबाद में कहां पर हैं अहम्दाबाद में हैं याद रहें नहीं करें आपका CD क्या हैaja CD बसीर, CD बसीर एक मस्जिद क्या है एक मस्जिद है कोही जूलती मिनार की रूप में जाना जाता है किसे सीधी बसीद मस्जिद कोही जूलती मिनार की रूप में जाना जाता है क्यों क्यों कि यहां किसी भी एक मिनार को हिलाने पर दूसरी वाली अपने आप कुछ अंतराल में हिलने लगती है माली जी एक मिनार ये है हना ऐसे आपकी बनी है एक को हिला दीजिए और थोड़ी देर बाद दूसरे हिल जाएगी इस कारण से बोला जाता है कि हिलती हुई मिनार कहा जाता है क्लियर है चलिए आते हैं ले कोश्चन को कोश्चन आप से बोला पूछा गया है कहा रहा है बड़ा इमाम बाड़ा जो इस्थित है कहां पर इस्थित है चलिए बड़ा इमाम बाड़ा जो कि कोश्चन आपका पूछा गया था लोर पीसियस में एक्जाम पूछा गया था यहाँ पर option आ रहा है आप बी नमबर आपके लखनव में जवाब बिल्कुछ सही है बी नमबर लखनव में है और ये भी पूछा गया था कि ये बनवाया किसने था हना किसने बनवाया था तो आपके आसुपत दौला ने किसने आसुपत दौला ने बनवाया था याद रिखे में निम्न में से क्रमसाकिन देवताओं की पूजा होती है तो बताइए गभाई आपके बदरी नाथ और आपके केदार नाथ में तो बताइए बदरी नाथ में किस भगवान की पूजा होती है और आपके केदार नाथ में तो बदरी नाथ में किस भगवान की पूजा होती है ठीक है ना केलियर है ना चलिए आते हैं एक ले कोशन को और कोशन आप से गला पूछा गया है कि धर्मिक तेवाद दुर्गा पूजा किस राजी के उत्सा के रूप में मनाया जाता है बहुत ही प्यारा कोशन और बहुत बार पूछा गया ये कोशन आपका है चलिए तो काली पूजा का भी प्रिचलन है, याद रखेगा ओप्स न आप का भी होज़ेगा चलिए यहां पर आते हैं इक लिए कोशन को और पूछन आप से दिया है उनकारवाट मंदीर जो इस्थी थी थे कहाँ पर है आईसी ही कोशन यहां पर कमबोडिया यहां पर कमबोडिया जो आपका है हना कमबोडिया है यह खमेर राजा थे क्या थे एक राजा थे खमेर क्या खमेर राजा थे सूर्य वर्मन कौन थे भई सूर्य वर्मन थे इन्हों ने सूर्य वर्मन को भी कौन से दूती है सूर्य वर्मन दूती ने य अच्छा एक कोशिершन ये भी पुछा जाता है यहां से कहा जाता है कि जो उंकार वाट का मंदीर है यह कौन से देधा के लिए समर्फित है। लोग जुड़ते हैं एक बार उतने लोग अगर लाइक हो जाएं तो किन्तना अच्छा लगे पढ़ाने वाले को हो सकता है वो अपना कलेजा निकार के आपको पढ़ाने लगेगा ठीक है लाइक सेर करते रहें जल्दी जल्दी चलिए बताएगा आप वासल्ले मेला प्रती प्रती वर्स कहां आईजित किया जाता है यहां पर जवाब आ रहा है ओप्सन आ रहा है यहां पर आपका सी नंबर आपके नई दिल्ली में कहां पर ऑप्सन सी होजेगा नई दिल्ली में प्रती वर्स आपका यह मनाय जाता है और इसे दिल्ली हाट के नाम से भी जानते हैं आगे बढ़ते हैं कोशचन आप सिगला दिया गया है, यहाँ पर दिया है भारत की इकला और संस्कृत के बारे में कोशचन दिया है, चलिए देख लेते हैं, दिया गया है कि बादाइू अपने जरी जर्जोदी उत्पादों के लिए प्रिशिद्ध है, यहाँ काम इसे बोल देते हैं, इनके स्थानी भासा में बोल जाता है, कार चोबी, क्या बोलते हैं, और यहां पर बन जाएगा, आपका D नंबर आपका होजएगा, कुम लाग देखा जाए, जैसे आपका रेसम है, रेसम का कपड़ा, मोती, और मचली के तार, नकासी, नग, मोती, किसी को का जाता है, कार चोबी, ठीक है, चलिए, आईए भई, आगे बढ़ते हैं, क्योंकि इनमें से कौन सा इस्थान, धात की कला, रंगीन, तामचीनी, और जटिल नकासी के लिए प्रिशिद्ध है, जटिल नकासी के लिए आप से पूछा गया है, तो यहां पर अक्सी क आप से दिया गया है, कहर आप से हरदौल कथा, विशेश रूप से लोक गीत हैं, जो कि उत्तर प्रदेश और मद्द प्रदेश में फैले हुए हैं, कहां पर भई, देखो यहां पर दिया है हरदौल, और आपका दिया है क्या कथा, हरदौल कथा, यह कहां पर आपका है, त काफी प्राण ने चाहर करते थे उने के निर्वाहन में यह आपके आराथ दे ठीक है चलिए आते हैं अगले कोश्चन को कोश्चन दिया गया है कि वारा रसी के सास्त्री हिंदुस्तानी गायक का नाम बताएं जिने प्रिशिद्ध सारंगी वादक सियाजी मिस्त्रा ने देवी प्रिशिद्ध सारंगी सियाजी मिस्त्रा ने गोद लिया था सियाजी मिस्त्रा ने गोद लिया था किसे सिद्धे सुरी देवी को गोद लिया था इसका ओप्सन क्या हो जेगा यहां पर यह हो जेगा अगर हम आपसे बोले कि सिद्धे सुरी देवी का जो जन्म हु तो आपके 1907 में हुआ था जब बच्पन थे तभी इनके माता पिता के क्या हो गया था ठीके चलिए आगे बढ़ते हैं कोश्चन आप से अगला पुछा गया है कह रहा है अम्रता सेर्गिल किस रूप में प्रशिद हुई अम्रता सेर्गिल का नाम आपने सुना होगा बहुत किसिकते हैं इनका रूप में ठीके आते हैं कोश्चन कोश्चन आप पुछा गया है कह रहा है कि प्रतिमारक भ्यक्ति अम्रता सेर्गील का जन्म स्थान चलिए इसą लिए कि खोजएगा ठीके और यहां पर अगला कोश्चन दिया है कह रहा है आप से आपर कि की मोनो किस ACI देश की परिधान सहली है बताएगा की मोनो किस ACI देश की परिधान सहली है 86 जवाब बनेगा यहाँ पर आपका D नमबर यह जापान की सहली है कांकि यह आपके जापान की परंपरगत आपकी सहली है ठीक है इधर जो कि एक रिवाज है ठीक है रीत रिवाज है जो कि तेवार की उत्सान में पहने जाने वाला एक परिधान है यह क्या है यह तेवारों में पहना जाता है ठीक है तेवारों में पहना जाता है चलिए आते एकले कोर्शन को और कोर्शन दिया गया है कि निमने में कर संबंद है इसक्वारिस खिडारी से और अल्ला रखा आपके तबलावादक से हैं मेधा पाटेकर है प्रयाबरन अक्टिवेटी से तो यहाँ पर जवाब का जही जवाब होगा डी नंबर इसमें से सही हो जाएगा ठीके आए आते हैं एकले कोर्शन को और कोर्शन दिया है मोना लिशा का प्रशिद चित्र किसने बनाया था यह तो कोर्शन आपको हमेशा याद होगा ना एक कोर्शन आपको याद होगा और हमसरा आपको दिख भी गया है लियो नार्दो दाविंसी है ना कौन है आपके लियो नार्दो दाविंसी है इसका राइट अंसरब क्या हो तो option D हो जएगा यह आपकी Spanish थे इस पेन में एक जगा पढ़ती है Malaga पढ़ती है Malaga तो Malaga में आपके कैसे थे ठीके ना तो option क्या हो जगा यह आपका D हो जगा अगला question आप से दिया गया है चाहरा है भारत माता नामक प्रिशिद पेंटिंग के चितरकार कौन है? भारत माता नामक जो प्रसिद्र प्रेंटिंग है इसके चित्रकार आप से पूछा है और चित्रकार का जवाब से क्या हो जगा चले भाई अगर आपने पढ़ा है तो जवाब दीजे जल्दी से चले जवाब आ गया है याप पर आपका बी नमबर आउनींद टैगोर कौन हो जाएंगे और नींद टैगोर इसका राइट अनसर आपका बनेगा और नींद नाथ टैगोर ठीके बी नमबर आपका जवाब राइट हो जाएगा और इन्होंने ये जो चित्र बनाया था 1905 में कब बनाया था ठीके चले आगे बठते हैं दिया गया है कि 1931 में भारत वर्स में पहली बोलने वाली फिल्म कौन सी थी पहली बोलने वाली जो फिल्म थी वापकी कौन सी थी चलिए आप जवाब देना है 1931 आपसना रहा है ए नमबर आला मारा देखो आला मारा जो आपकी थी ये पहली आपकी बोलने वाली फिल्म थी इसके निर्देशन कभी कभी पूच लेता ह इसके निर्देशन कौन थे तो थे आर्देशिर क्या थे तो इसके निर्देशन थे आर्देशिर ठीके क्या थे आर्देशिर इरानी ठीके आर्देशर इरानी इनके निर्देशक थे ठीके न और जो मूख फिल्मे थी वो आपकी थी हरिस्चंद ठीके अगला कोशन दिया गय किस वरस अपनी पहली फीचर फिल्म तयार की थी दादा साब फालके ने अपनी फीचर फिल्म जो तयार की थी वो किस सन में तयार किया था चलिए बताइएगा इसका राइट अंसर क्या हो जेगा जवाब आ रहा है आपर डी नंबर बहुत अच्छे मतलब आपकी तरह किया थी याद रिखेगा बंब़ई में जो आपका थियेटर है वहाँ पर आपकर की गए थी तो अप्शन क्या हो जेगा यहाँ पर डी नंबर आपका हो जेगा आते किहें क्लिकॉशन को फिल्स उत यहाँ पर आपका जवाब क्या बनेगा यहाँ पर जवाब आ रहा है जो मड़ी पूरी है एक ऐसा है एक सास्ती नरत्य है आपको याद रखना है ठीक है ना चरी आते हैं गले कोस्चन देखो यहाँ पर दिया है मयूर भंज अगला कोस्चन आपसे दिया गया है कह रहा है तीलाना किसका फार्मेट है यह बहारत नाट आट्यम का सबसे आखरी अम्स है भारत नाट्यम का सबसे आखरीर आपका तो यह option D हो जएगा तीलाना जो आपका है यह भारत नाट्यम का सबसे आखरी अंस है और इस अंस में क्या होता है कि जो नरत्य होता है नरत्य में आपके कैसे साथ-साथ नारी के संदर को भी यहाँ पर दिखाया जाता है ठीके चलिए आते हैं एक लिए question को और question आपसे एकला पुछा गया है कह रहा है ब्यक्तियों को सूची है और उद्धोगों को यहाँ पर मिलान करना है यहाँ पर दे सकते हैं जिव मिल्खा जिनका निधन भी हो चुका है हना मिल्खा जी का यहाँ पर निधन भी हो चुका है इनका संबंद बताईएगा कि इनका संबंद किस्से जो आज़ान है उसको भिलान कर लेते हैं जीव मिलखा सिंग यहां पर आपका जवाब क्या बने गाएं घृट्व मिलखा गोल्फ से जढ़िए मिलखा संबना फूस जवाब ज़रे हैं और शी व कुमार सिर्मा दिया है यह है हना ये संतूर है ठीक है साथ से संतूर हो जगा संतूर आपका हो जगा संतूर हो जगा तो भी नमबर आपका गलत हो गया राजा रवी जो आपका चित्रकार अभी आपने बताया भी था उस्ताद बिस्मिल्ला कहाँ आपके सितार थी तो आपका ये भी सही है लेकिन उप्स ये राजस्थान में इसे याद रखे गौर गढ़ गौर तो ये आपके राजस्थान से संबंदी थे ठीक है इसका B हो जाएगा गड़े सितुर्थी काम पर होती है तो आपके महाराष्टी में बहुती प्रिचली थे तो आपका C हो जाएगा दुरगा पूजा आपके पस्च हम नहीं जवाब देंगे क्योंकि तीन कोश्चन अभी आपको बता भी दिया है चले स्वरगी राजा रभी सर्मा जो थे वो किससे तो आपके चित्रकारी से थे किससे थे चित्रकारी से थे आते एगले कोश्चन के और कोश्चन आपसे एगला पूछा गया है कहरा आपसे आपर करें हंस दम यंति नामक स्रेश क्रति किसके द्वारा रंग चित्रित है नाम क्या दिया है हंस दम यंती यह भी 2019 में पूछा गया था और 2020 में भी पूछा गया था ये है option आपका होज़े कौन सा आपकी राजा रवी सर्मा है ये रंग जो आपका चित्रित किया गया है ये आपकी किसके द्वारा राजा रवी सर्मा के द्वारा हुआ है अगला question दिया गया है क्या रहा है सूची फर्ष्ट को सूची सेकेंड से सुमेरित करना है यहाँ पर देखो दिया गया है कुछ बेक्ती हैं और उनकी गत्विदियों के बारे में दिया गया है तो देखो यहां पर जो आपको आ रहा है उसको आप कर लीजेगा जो आ रहा है उसको कर लीजे क्या आप करेंगे आप करेंगे वी कुरियन तो वी कुरियन का समझ किसे है डेरी से है तो आपका B हो जएगा ठीक हैं फिर दिया है सुनील मित्तल सुनील मित्तल जो आपके हैं ये दूर संचार उधोग हैं इसका D हो जएगा अब उसा सर्मा जो आपके हैं ये कथक से नरत्य करती हैं इसका A हो जएगा और वीनु मानकल जो हमें पता नहीं था वो हम आपसन के अं है तो उसको आप लगाईए और आगे option लगा दीजे चलिए यहां पर सुची फर्ष और सुची सेकेंड दिया गया है यहां पर यामनी कृष्ण है यहां पर आपका हो जेगा यह राजणिस से हैं यह क्रिकेटर है यह क्रिकेटर है यह क्या है क्रिकेटर है इसका आपका क्या हो जगा डी हो जगा ठीक है एक नहीं लगाया कौन से नहीं लगाया ये वाला सी वाला एक बचा है राजा रवी तो आपको पता है ये चित्रकारी थे दिखो ये भी आपका स्वल हो गया C, D, A, B कितने आसानी से हो गया C, D, A, B C, D, A, B, C, D, A, B कहा है C, D, A, B, C, D, A, B option आपका यापर A नमर आपका right हो जएगा ठीके चलिए आगे बढ़ते हैं दिया गया है निम्लिकित का मिलान कीजिए चलिए यहाँ पर भी मिलान कीजिएगा यहाँ पर इस प्रकास से दिया गया है और मिलान करिएगा इसका मिलान क्या हो जएगा देखो दिया गया है गौरी संकर देवी लाद मालो नहीं पता है हना मालो नहीं पता है तो यहाँ पर देखो कौन सा आप करेंगे हरी प्रसाद चौरसिया के देखे है हरी प्रसाद चवरसिया जो आपके हैं वो कैसे हैं तो आपके बासुरी है इसका आपका A हो जाएगा और 2 का A कहीं पर मिला है 2 का A कहीं मिला है देखो C वाला मिला है मतलब देखा जाए तो बहुत यह आसान सब दों असे इसका अंसर हमने पकड़ लिया है योगि हरी संकर चौरसिया क्या है बासुरी वाले हैं हना तो 2 का हो गया A हो गया 1 का C गौरी संकर देवी क्या है तो आपके कथख है तो इसका क्या हो जगा C हो जगा फिर 3 का B है मतलब M F हुसाइन का सम्मझ किसे चित्रकास से है तो यहां पर देखो दिया हुआ कौन सा हुआ देयंतर है जिस पर उस्ताद एहमद अली खाने निपुड़ता प्राप्तिकी जवाब दिया गया है क्या कि उस्ताद एहमद अली खान और इनका जो सम्मंध है वो किसे है तो यहां पर जवाब 103 का रहा है तबला से क्या बात है तबला हो जाएगा याद रिखेगा उस्ताद अजमद अली खान है अमजद अली खान है और इनका सम्मंध है आपके सरोध से है किसे है सरोध से है इसका option बनेगा यह नमबर हो जाएगा ऐनका जणम गौालियर में इनका जनम हुआ था किस वादन के लिए विख्यात है तो हरी प्रशाद चौरसिया यह सम्मंदित है आपके बाहसुर्य से option आपका बनेगा यहाँ पर आपका अब बाहसुर्य आपका जवाबराइट हो जएगा अगला कोशन आपसे दिया गया है कि किस शेत में उस्ताद बिस्मिल्ला खाने प्रसिद्धी पाई है चलिए भाई स्टैटिक जीके है ऐसी मेनत करते रहे है और जीके मजबूत तो पी टी मजबूत है ना और यहाँ पर कह सकते हैं 2001 ये भी याद रखें 2001 मेने भारत रतने से सम्मानित भी किया गया है 2001 मेने भारत रतने से सम्मानित भी किया गया है याद रखेंगा आगे बढ़ते हैं प्रसनाफ से गला पूछा गया है कूट आपका दिया है फिर से संगीत दिया है और आपका उत् कैसे हैं यह आपके वीड़ा से संबंदी थे हैं हाना यहां पर बिस्मिल्ला खां की बात किया गया है बिस्मिल्ला खां जो आपके हैं यह कैसे हैं यह कैसे हैं तो इसका वन हो जाएगा फिर दिया गया है आपका टी एंड करशनन दिया है क्या दिया है यह जो आपके हो जाए कि सवरी यहां पर सैनाए दिया क्या देखो मिलान कर देते हैं करम से नरीक गढ़ बना हो जएए देखो जो आपके दिया गया कौन सा अमजद लिखा ठीके इनका संबन्द किसे है तो आपकी वीड़ा से इसका फूर ओ जाएगा मलीकार जून जो आपके हैं इनका संबन्द कि है इसका 2 हो जाएगा तो 4-3-1-2 इसका जवाब बनेगा तो 4-3-1-2 आपका कहां पर है 4-3-1-2 है option B में दिया है ना जो आ रहा है उसी को आप लोग करिए मतलब जो आ रहा है पहले उसी पर लोग करिया है अगला दिया गया है मदवनी-सेली बताइए मदवनी-स Keys जो विख्यात हैये कहां पर विख्यात är चले 107 नंबर में तो आपके बिहार में ना कहां पर आपके है तो आपकी बिहार से समंदी थे मदवनी सैली और हमने बताया भी था कि दर भंगा मदवनी और और नेपाल की कुसा यसे चेतर हैं जो ये चित्रकार के रूप में ये प्रसिद्ध भी आपके हैं ठीक है आते हैं एक लिए कोशन को और कोशन आप से गला दिया गया है क्या रहा है टिप पानी निम्न में से किस राजी का लोक नते है टिप पानी टिप पानी कहां का लोक नत काई का है गुजरात का है इसका option क्या बनेगा सी गुजरात से संबंदित है गुजरा से और यह बिशेस इस रूप से देखा जाए तो महिलाओं के द्वारा किया जाता है महिलाओं के द्वारा टेप पानी मतलब होता है लोहे लकडी के ब्लाग से जुड़कर बनी होती है टेप पानी जो होती है या लोहे या लकडी से ब्लाग से मिलकर बनी होती है ठीक है आते हैं एक लिए question को और question आप से लिए पूछा गया है निमने कित में से कौन भारत नाट्यम की नरतिका नहीं है भारत नाट्यम की नरतिका नहीं है चलिए एक सुन्नो नंबर में तो देखें यहाँ पर दिया है लीला सैमसन गीता रामचंदरन और सोनालमान सिंग लेकिन सितारा देवी यहाँ पर option क्या हो जएगा सितारा देवी यह कह सकते हैं कथक की हैं किसकी हैं बही तो आपकी कथक की हैं तो option क्या हो जएगा यहाँ पर आपका एह राइट हो जएगा आगे बढ़ते हैं प्रसनाप से अगला पूछा गया है कह रहा है कि निम्लिकित में से कौन सा भारती लोक नरत्य है भारती लोक नरत्य पूछा गया है बताएगा यहाँ पस सही जवाब क्या हो देखो यहाँ पर दिया है लोक नरत्य और लोक रत्य जो आपका है वो गर्बा है क्योंकि ये तीनों कैसे हैं ये सास्तीन रत्य हैं क्या है ये सास्तीन रत्य हैं तो दिया गया है लोक रत्य तो आपका हो जाएगा गर्बा कितना असान था गुजरात का है गुजरात का है ठीके ना चलिए आगे बढ़ते हैं प्रस नाट्यम और भारत नाट्यम जो आपका है भाई भारत नाट्यम आपके तमिल नाडू का है नाकी आंद्प्रदेश का है कहां का है आपके तमिल नाडू का है तमिल नाडू का है फिर दिया गया है आपका कुची पुड़ी और कुची पुड़ी है कहां का आंद्प्रदेश क आगला कोशन दिया गया है क्या कोशिन कौन सा यूंवग गलत है जल्दी से बताइए इसका जवाब कौन कौन सही दे सकता है तो घूमर दिया है राजस्थान बिहु दिया है बिहार भांगडा दिया है पंजाव और लोडी दिया है महाराश्ट यहाँ पर एक सुबारा नमबर में चले एक सुबारा का अप्शन आज़ा है बिहु बिहार का है भाई बिहार का है भी हो हम तो कहते हैं भाई बिहार का ही है आप बताइए कहा का है असम का है बिलकुल सही है असम का है ठीके कहा का है ये असम का है बिहार का नहीं है याद रखेगा असम का है ठीके तो आपसन बी आपका गलत दिया गया था अगला दिया गया है कह रहा है कतक प्रिचलन का किस राज में है चलिए तो कतकली का जवाब आ गया का से किरल तो आपका जवाब क्या होजज़े का D होज़े एपकी किरल से संबन्दी थे केरल से संबंधी थे ठीक है न और आते एक ले कोश्चन को Ego यह है आपके करनाटक से नुद्ध से मद्ध किस भारती राज से और अगला कोश्चन दिया गया है यहाँ पर दिया गया है कोश्चन नंबर आपका अगला आपका है तो आपकी गुजरात का है तो आपकी गुजरात का है तीक है और अगला बताईएगा अगला दियागया है यहाँ पर डांडिया लोक नत्य निमिकित में से किस राजी से सम्मन्दी थे डांडिया लोक नत्य किस राजी से सम्मन्दी थे यहाँ पर जवाब दीजे और डांडिया तो आप वता है गुजरास से सम्मन्दी थे option क्या बनेगा C number आपका जवाब right हो जाएगा मद्दार होंगे तो आप जरूर बोलेंगे और नहीं है तो बहुत कोई बार नहीं है लेकिन अफ्लाइंग कमेंट जरूर करें जय हिंद